सभापती जी देश का दुर्भाग्य है कैसे सम्वेदन सिल मामलों में भी राजनीती जब होती है तब तेश माच्यों को विशेश कर महलाओं को अकल प्रिड़ा होती है ये जो महलाओं के साथ होते हत्याचार में बिपश्णा जो सिलेक्टिव रविया है ये सिलेक्टिव रविया भावती चिंता जनाद है आदेने सभापती जी मैं आपके माध्यम से देश को बताना चाहता हूँ मैं किसी राज्य के खिलाब नहीं बोल रहा हूँ नहीं मैं को राज्यनीतिक स्कोर करने के लिए बोल रहा हूँ लेकिन कुछ समय पहले मैंने बंगाल से आई कुछ तश्वीरों को सोशल मीडिया पे वीडियो देखा एक महला को महां सरे आम सड़क पर पीटा जा वो बहन चीख रही है लेकि महां खड़े हुए कोई उसकी मदद के लिए नहीं आ रहा है वीडियो बनाने में लगे हुए है और जो कटना संदेश खली में हुई जिसके तश्वीर है रौंग के खड़े करने वाली है लेकिन बड़े बड़े दिगज मैं सुन रहा हूँ कल से इसके लिए पीड़ा उनके शब्दों में भी नहीं जलक रही है इससे बड़ा सर्मिंद्गी का दुखत चित्र क्या हो सकता है और जो अपने आपको बहुत बड़े प्रगति सिल नारी नेता मानते हैं वो भी मुँपे ताले लगा करके बैठ गये हैं क्योंकि समन्द उनके राजलीतिक जीवन से जूड़े किसी दल्थ से हैं या उस राज्य से हैं और इसलिए आप महिलाओं पर हो रही पीड़ा को चुप चाप हो जाए अधरिये सभापती जी मैं समझता हूँ कि जिस पकार से दिग्ज़ लोग भी ऐसी बातों को नजर अंदाज करते हैं तब देश को तो पिड़ा होती है मारी माता और बहनों को ज़्यादा पिड़ा होती है